यूं तो साउथ फिल्मों का कद हमेशा बॉलीवुड से ऊपर रहा है और इस बात से हम और आप इनकार भी नहीं कर सकते। इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि बॉलीवुड हमेशा साउथ फिल्मों की रीमेक बनाकर बहुत अच्छा बिजनेस करता है और वो फिल्में लोगों के दिलों पर राज करती हैं। और इसीलिए आज हम बात करेंगे साउथ की सुपरहिट फिल्म KGF chapter 1 के सुपरस्टार yash जी के बारे में। नमस्कार, मैं महावीर और आप देख रहे हैं BollywoodCalendar का ये सेगमेंट जिसका नाम है जीवन यात्रा। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। yash एक फिल्म अभिनेता और प्लेबैक सिंगर हैं और वो कन्नड़ फिल्म उद्योग के लोकप्रिय हैं। उनके जन्म का नाम नवीन कुमार गौड़ा है और स्टेज का नाम yash है।
आठ जूते पॉलिश करने पर मुझे एक पाव मिलता था। थाली से ज्यादा नीचे गिराकर खाने वालों के बीच मिट्टी में गिरे पाव के लिए तुम इतना तड़प रही हो तो तुम्हारी मजबूरी मैं समझता हूं। स्वार्थ के पीछे भागने वाली ये दुनिया किसी के लिए भी नहीं रुकती।
उन्हें Kannada film mister and Mrs Ramachari में रामचारी की भूमिका के लिए जाना जाता है, जो वर्ष 2014 में रिलीज हुई थी।
I am sorry Margaret, birthday के दिन मैं तुमसे कुछ ज्यादा ही कह गया। मैं birthday भूला नहीं था, सच में मेरे पापा की तबीयत खराब थी, हाई बीपी की वजह से उनके नाक से।
मैं जानती हूँ।
बात करें यदि उनके जन्म की तो 8 जनवरी 1986 को भुवनहल्ली हसन कर्नाटक भारत में हुआ था और उन्होंने अपनी प्राथमिक शिक्षा कर्नाटक स्थित मैसूर के महाजना हाई स्कूल से की थी। वह बीवी कारंत द्वारा स्थापित बेनाका थिएटर में शामिल हुए, जहां उन्होंने अभिनय कौशल की औपचारिक शिक्षा प्राप्त की। उन्होंने कई स्टेज शो और टीवी धारावाहिकों के माध्यम से अपने अभिनय करियर की शुरुआत की। वैसे yash का जन्म एक हिंदू परिवार में हुआ था। उनके पिता अरुण कुमार बीएमटीसी के पूर्व कर्मचारी थे और मां पुष्पा हाउसवाइफ है। उनकी एक छोटी बहन है जिनका नाम नंदिनी है। उनका पहला टीवी शो नंदा गोकुला था, जो कन्नड़ चैनल में प्रसारित हुआ था। उसी समय yash की मुलाकात राधिका पंडित से हुई और जहां दोनों एक दूसरे के प्यार में पड़ गए, जिसके चलते उन्होंने अगस्त 2016 गोवा में सगाई की और 9 दिसंबर 2016 को विवाह बंधन में बंध गए।
Where is Milky? Milky?
बात करें उनके शुरुआती करियर की तो वर्ष 2004 में टीवी धारावाहिक उत्तरायण से उन्होंने अपने अभिनय करियर की शुरुआत की। वर्ष 2007 में yash ने पहली बार फिल्म जबाड़ा हुडुगी में एक सहायक भूमिका के रूप में कार्य किया। वर्ष 2008 में उन्होंने राधिका पंडित के साथ मोगिना मनसू में मुख्य अभिनेता के रूप में भूमिका निभाई, जो फिल्म सुपरहिट रही। इसके बाद yash ने विभिन्न रूप से सफल फिल्मों में अभिनय किया, जिसमें किरातका, राजधानी, जानू, लक्की और KGF chapter 1 जो 2018 में आई इत्यादि फिल्में शामिल हैं। अगर बात करें उनके अब तक के करियर में कुछ रोचक तथ्यों की, तो आपको बता दें yash एक बेहतरीन अभिनेता तो है ही, लेकिन वो एक प्लेबैक सिंगर भी हैं। वर्ष 2009 में उनको अपनी फिल्म मोगिना मनसू के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के लिए कन्नड़ फिल्म फेयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। yash को फिल्म ड्रामा 2013 और गुगली 2014 के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में कन्नड़ फिल्म फेयर अवार्ड साउथ से नामांकित किया गया था। इसके बाद बात करें वर्ष 2015 में उन्हें फिल्म फेयर अवार्ड्स साउथ और SIIMA के सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के रूप में फिल्म फेयर पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। और बात करें 80 करोड़ की लागत से बनने वाली फिल्म KGF chapter 1 का, जिसका पार्ट 2 का टीजर जल्द लॉन्च होने वाला है 8 जनवरी को, यानी yash जी के जन्मदिन पर। Bollywood Calendar की ओर से yash जी को जन्मदिन पर ढेरों शुभकामनाएं। वो इसी प्रकार अपनी फिल्मों से दर्शकों का मनोरंजन करते रहें और उनके दिलों पर राज करते रहें।
फर्क इससे पड़ता है कि पहले कौन नीचे गिरा।
कहते हैं ना हर पिक्चर में कोई एक होता है, तुझे देखकर मुझे ऐसा ही लगा। कौन हीरो? नहीं, विलन।
फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।